आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे चांद की। चांद जो कि हमारी फैमिली का ही मेंबर है। करवा चौथ में हम चांद को देख के, जो औरतें हैं वो चांद को देख के व्रत तोड़ती हैं। चांद पे इतने सारे गाने हैं, अगर चांद को हटा दे तो बॉलीवुड ही बर्बाद हो जाएगा। इतनी मूवीज बनती है चांद पे, चांदनी एक मूवीज आई थी, और कितने गाने हैं चांद पे। साथ ही साथ कभी हम चांद को मामा भी बना लेते हैं, तो हमारा फैमिली मेंबर है। लेकिन चलिए जोक्स अपार्ट, आज हम थोड़ी साइंटिफिक बात करेंगे। एक्चुअली nasa ने एक चीज खोज के निकाली है। इन्होंने इन्होंने जो अपना spacecraft भेजा था LRO 2009 में, अब इंफॉर्मेशन ये सामने आई है कि जितना हमने सोचा था उससे ज्यादा चांद पे मेटल है। देखिए साइंस ऐसी ही बढ़ती है, ठीक है। कोई रिसर्च सामने आई, पब्लिश हुई, फिर उसके बाद एक नई इंफॉर्मेशन आई, जो पिछली रिसर्च थी उसमें कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जिसको ये रिसर्च ने काउंटर किया। ऐसे ही साइंस बढ़ती है, आप समझ रहे हैं। एक थ्योरी जो है वो ऐसे ही डेवलप होती है। तो यहां पे साइंटिस्ट का अभी तक यह मानना था metallic कॉन्फ़िगरेशन की, हालांकि चांद पे क्या metallic कॉन्फ़िगरेशन है, केमिकल कॉम्पोजिशन, उसकी पूरी जानकारी नहीं है, क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, ठीक है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर तो एक्सप्लोर कर सकते हैं, लेकिन dark of the moon southern hemisphere को एक्सप्लोर करना मुश्किल है। अभी हमारा चंद्रयान टू जो है सक्सेस रहा, लेकिन बहुत अच्छे से सक्सेस नहीं हो पाया, क्योंकि जो रोवर था वो प्रॉपर लैंड नहीं कर पाया, ठीक है, जिसकी वजह से वो मिशन जो है वो पार्शियल सक्सेस उसको मानेंगे। लेकिन सदम है, उसका भी मेन मोटिव यही था कि सदम है, सदर्न हेमिस्फीयर जो डार्क ऑफ द moon है उसको एक्सप्लोर किया जाए कि वहां पे क्या है, आप समझ रहे हैं। तो आज हम बात करेंगे ये जो nasa ने खोज के निकाला है ये क्या है, साथ ही साथ क्यों चांद पे मेटल मिल रहे हैं इतने सारे, ये भी देखेंगे, इसके रीजन की बात करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, उसके लिए आपको StudyIQ का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, आप यहां से अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। तो दोस्तों चांद की बात करें तो उससे पहले आप कुछ चीजें समझ लीजिए ताकि आपको लेक्चर समझ में आ जाए। मैंने बताया ना थोड़ा टेक्निकल इशू है, जिनका साइंस बैकग्राउंड है उनको तो समझ में आ जाएगा, और जिनका साइंस बैकग्राउंड मतलब अच्छा खासा है, क्योंकि इसमें बहुत सारी टेक्निकल चीजें हैं। ये जो पेपर पब्लिश हुआ है दोस्तों, ये पेपर बेसिकली एक जुलाई को earth and planetary science letters में इसमें पब्लिश हुआ है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारी टेक्निकल चीजें हैं, तो इसीलिए लेक्चर आगे बढ़ाने से पहले, मेन मुद्दे पे आने से पहले कुछ चीजें समझ लीजिए। सबसे पहले LRO समझ लीजिए। LRO क्या है? lunar reconnaissance orbiter. ये nasa का रोबोटिक spacecraft है जो कि 18 जून 2009 को भेजा था। देखिए अगर हम nasa की बात करें, कैपिटलिज्म वर्सेस कम्युनिज्म, मतलब कोल्ड वॉर की हम बात कर रहे हैं। कोल्ड वॉर जब शुरू हुआ तो space पे कौन जाएगा, आर्म्स रेस के साथ साथ space रेस भी सोवियत और अमेरिका में शुरू हो गई।
सोवियत ने भले ही space पे पहला जानवर, पहला इंसान भेज दिया हो, लेकिन चांद पे अमेरिका ने बाजी मारी। अपोलो मिशन पे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है, कैसे नील आर्मस्ट्रॉन्ग गए, कैसे अपोलो मिशन हुआ, सर्च करिए आपको सब पता चल जाएगा। तो चांद पे अमेरिका पहले उतरा और उसके बाद अमेरिका ने एज सच कोई बहुत बड़े मिशन चांद के लिए नहीं चलाए। 2009 की बात करें तो 18 जून 2009 LRO अमेरिका की nasa ने लॉन्च किया। और अच्छी बात यह है 2019 में यह nasa ने बोला था कि अभी इसमें इतना फ्यूल है कि 7 साल तक और चलेगा ये। आप समझ रहे हैं, ये अपने 7 साल तक यानी कि 2026 तक LRO जो है वो एक्टिव रहेगा। अब LRO का काम क्या है? nasa ने चांद पे ये spacecraft इसीलिए भेजा था, एक तो चांद की इंफॉर्मेशन हमको मिल सके, सरफेस का निरीक्षण हो सके। अभी देखिए ना कि चांद की सतह का निरीक्षण किया है, ठीक है, LRO ने चांद की सतह को देखा और वहां से यह पता चला कि चांद पे तो अच्छे खासे मेटल्स हैं, आयरन और टाइटेनियम मिल रहे हैं। आप समझ रहे हैं। साथ ही साथ जो फ्यूचर मिशंस होने वाले हैं चांद पे, अभी आने वाले समय में काफी मिशंस आप देखेंगे, तो वो उसके लिए भी इंफॉर्मेशन जुटा सके। मतलब पहले से ही यहां पे एक spacecraft भेजा जा चुका है nasa द्वारा कि आगे जो चांद पे मिशन हो, अल्टीमेटली जो भी डेटा आएगा LRO से वो हमको हेल्प करेगा। आगे जो हम मिशन भेजेंगे उसको हम अच्छे से कंडक्ट करवा सकते हैं, प्रॉपर लैंडिंग करवा सकते हैं, कहां लैंडिंग करवानी है ये सब हो सकता है। Millions and millions of dollars इस पे खर्च की, खर्च किए गए और LRO अभी भी एक्टिव है। आप समझ रहे हैं, अभी 7 साल तक ये और काम करेगा। ये बहुत अच्छी खबर है। LRO ने ही इंफॉर्मेशन भेजी है। अब हम बात करते हैं चांद की। देखिए, अगर चांद की बात करें तो आपको पता ही है कि पूरे यूनिवर्स की शुरुआत ही द बिग बैंग थ्योरी से हुई थी। देखिए, सब कुछ द बिग बैंग थ्योरी से शुरू हुआ, जो कि one of the possible theory है कि ऐसा हुआ होगा। देखिए, ऐसी 6 थ्योरीज हैं, आप सिमुलेशन थ्योरी पढ़िएगा आपके होश उड़ जाएंगे, मैट्रिक्स वाली, ठीक है। लेकिन ज्यादातर क्या सारे साइंटिस्टों का यही मानना है कि द बिग बैंग ही हुआ और इसी से ही हमारा यूनिवर्स जो है वो बना। यूनिवर्स बना, उसके बाद फिर प्लैनेट्स बने, क्लस्टर, सुपर क्लस्टर, सब कुछ बेसिकली वक्त बना, टाइम सबसे important the big bang theory से बना। अब अगर आपको इसके बारे में ज्यादा जानना है, solar system कैसे बना, ब्लैक होल्स के बारे में, प्लैनेट्स के बारे में, तो मैंने स्टीफन हॉकिंग की किताब रिव्यू की है, the brief history of time. साथ ही साथ स्टीफन हॉकिंग की बायोग्राफी भी रिव्यू की है। तो आप ये लेक्चर मेरा देखिएगा तो आपको सब अच्छे से पता चल जाएगा। लाखों लाखों लोग इसे देख चुके हैं। तो चांद भी ऐसे ही बना। अब चांद बना कैसे, ये तो हमारे पास अच्छा खासा एविडेंस है कि एक प्रोटो प्लैनेट जो कि मार्स के बराबर था और एक यंग अर्थ के बीच में जब कोलिजन हुआ तब चांद बना। जाहिर सी बात है, ज्यादातर जो हेवनली बॉडीज हैं कोलिजन से ही तो बनी है ना, और उसके बाद फिर ग्रेविटेशनल कोलैप्स होता है। आप ये सब यहां तो मैं एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, लेकिन आप द, ये the brief history of time ये किताब का रिव्यू देख लीजिए, उसमें आपको सब कुछ पता चल जाएगा। प्रोटोप्लैनेट क्या होते हैं? छोटे प्लैनेट्स होते हैं, ठीक है। कुछ प्रोटोप्लैनेट ड्वार्फ प्लैनेट से भी छोटे होते हैं, चांद के बराबर होते हैं। तो यंग अर्थ और प्रोटो, प्रोटोप्लैनेट जब आपस में टकराए तब भैया चंदा मामा आ गए हमारे पास, आप समझ रहे हैं। अब जब रिसर्च की गई तो यह पता चला कि चांद का जो केमिकल कॉम्पोजिशन है वो धरती से बहुत ज्यादा मिलता जुलता है, ठीक है, यानी कि धरती का छोटा भाई है चांद, ठीक है। चांद का केमिकल कॉम्पोजिशन जो धरती का है वो चांद का ही है, एग्जैक्टली नहीं लेकिन काफी हद तक मिलता जुलता है। लेकिन दोस्तों यहां पे डिस्प्यूट है, एक्चुअली साइंटिस्ट यहां पे एग्री नहीं कर पाए हैं, क्योंकि देखिए जैसा कि मैंने बताया कि नॉर्दर्न हेमिस्फेयर, ठीक है, नॉर्दर्न हेमिस्फेयर की बात करें, ऊपर वाले हिस्से में चांद में, नॉर्थ के वाले हिस्से में तो अच्छा खासा एक्सप्लोरेशन हुआ है, बहुत सारे मिशंस भी भेजे गए हैं, लेकिन डार्क ऑफ द moon को अभी तक किसी ने एक्सप्लोर नहीं किया है। साथ ही साथ अगर चांद की बात करें तो जो lunar हाईलैंड्स हैं, ठीक है, मतलब चांद के जो ब्राइट प्लेन्स होते हैं ना, वहां पे जो मेटल कॉम्पोजिशन है वो ठीक ठाक है, मतलब बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन अगर हम डार्क प्लेन्स में जाएं तो मेटल कॉम्पोजिशन एकदम से बढ़ जाता है। तो ये डिस्प्यूट है कि ऐसा क्यों हो रहा है। और अभी LRO का जो LRO में जो रेडियो फ्रीक्वेंसी इंस्ट्रूमेंट लगा है उसने ये बताया है कि भैया डाई इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी जो है ना, जैसे जैसे क्रेटर बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे इंक्रीज हो रही है, यानी कि मेटल्स अच्छे खासे हैं चांद में। नहीं समझे, टेक्निकल हो गया। चलो पहले हम थोड़ा सा डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट को समझ लेते हैं, क्योंकि अब आप डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट ही सुने, सुनेंगे, ठीक है। डाई इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टीज, डाई इलेक्ट्रिक क्या होता है? देखो डाई इलेक्ट्रिक वो मटेरियल होता है, हर मटेरियल का हम डाई इलेक्ट्रिक, डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट निकालते हैं, उसकी डाई इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी निकालते हैं, ठीक है। बेसिकली किस मेटल में कितनी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है ये डाई इलेक्ट्रिक से पता लगाया जा सकता है, डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट से पता लगाया जा सकता है। डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट फिजिक्स में भी यूज होता है, केमिस्ट्री में भी यूज होता है, ठीक है। ये कप्पा, इसको के से हम डिनोट करते हैं, और इसका F upon F silent naught, ये नॉट जहां पे भी जीरो लगे समझ लीजिए वो वैक्यूम की बात हो रही है, फ्री space की बात हो रही है। तो बेसिकली डाई इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी जो है वो डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट से निकाली जाती है। अब डाई इलेक्ट्रिक, अभी मैंने बताया कि डाई इलेक्ट्रिक क्या होता है, ये वो मटेरियल होता है जिसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा नहीं होती, लेकिन चार्ज को अच्छे से स्टोर कर सकता है डिस्प्लेसमेंट करंट के। खैर हम ज्यादा टेक्निकल में नहीं जाएंगे, आप इतना समझ लीजिए कि डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट से हम इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी जो है वो निकाल सकते हैं कि कौन, कौन सा मेटल कितना ज्यादा इलेक्ट्रिकली कंडक्टिव है, ये आप समझे। और बेसिकली फॉर्मूला इंपॉर्टेंट रहता है F silent upon F silent naught, यानी कि ये एफ साइलेंट जो है ये परमिटिविटी है सब्सटेंस की, और ये जो एफ साइलेंट है ये परमिटिविटी है आपकी फ्री space. हमेशा हम फ्री space के रेफरेंस से ही कोई भी कांस्टेंट निकालते हैं, ये आप समझे। तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो बेसिकली डाई इलेक्ट्रिक क्या करता है, इससे इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी आप निकाल सकते हैं। अब यहां पे ये वाला जो इंस्ट्रूमेंट है मिनी आरएफ, इसने बताया है कि ऐसा है dielectric constant, sorry dielectric property जो है, मतलब इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी, ये मिनी आरएफ इंस्ट्रूमेंट जो है ये इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी को इसने मेजर किया और इसने ये बताया lunar सॉइल में, मतलब जो चांद की सतह है ना, इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी बढ़ती जा रही है। समझ रहे हैं? अब इसने ऐसा कैसे किया? चांद पे हैं गड्ढे, आपको पता ही है, बड़े बड़े गड्ढे, कुछ बड़े गड्ढे हैं, कुछ छोटे गड्ढे हैं। क्या बात है, मैंने, अरे छोड़िए, अच्छा ये इस तरीके के छोटे छोटे और कुछ बहुत बड़े गड्ढे हैं। अब ये क्या क्यों हुआ है? क्योंकि मीटियोर्स जो है, मीटेरॉइड्स जो है, वो चांद पे बरसते रहते हैं। मीटियोर्स क्या होते हैं? रॉकी बॉडीज होती हैं, ये आवारागर्दी करती हैं, space पे घूमती रहती हैं और चांद पे ही गिरती हैं। तो जब ये गिरेगी, ये बना देती है गड्ढा, जिनको हम क्रेटर्स कहते हैं। तो इन्हीं क्रेटर्स को आरएफ इंस्ट्रूमेंट ने एनालाइज किया, आप समझ रहे हैं। और nasa ने यह बताया कि जितना बड़ा क्रेटर उतनी ज्यादा इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी जो है वो बढ़ती जा रही है। अब इसका मतलब क्या है, इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी कैसे बढ़ेगी, थोड़ा सा ध्यान लगाइए कैसे बढ़ेगी। इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी का मतलब यह है कि वहां पे मेटल होगा ना, अगर डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट की बात हो रही है तो हम मेटल की बात कर रहे हैं, हर मेटल का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता है, ठीक है, तभी तो हम कंडक्टिविटी ऐसे ही निकालते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब, ठीक है। डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट हर मेटल का होता है, तो डाई वहां पे मेटल है तभी तो हमको इसकी डाई इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी पता चल रही है। और जैसे जैसे जितने बड़े क्रेटर में ये आरएफ इंस्ट्रूमेंट गया, उतना ज्यादा इसने इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी दिखाई, डाई इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी दिखाई। ये आप समझ रहे हैं, जीरो से पांच किलोमीटर का जो क्रेटर था, ठीक है, इतना बड़ा गड्ढा, उनकी डायइलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी बढ़ रही, फिर पांच किलोमीटर से बीस किलोमीटर तक कांस्टेंट, देन अगेन. कहने का मतलब यह है कि electrical property is directly proportional to the width of crater. जितनी ज्यादा विड्थ बढ़ती जा रही है, जितना बड़ा क्रेटर, उतनी ज्यादा इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी बढ़ती जा रही है, यानी कि मेटल होने की संभावना बहुत ज्यादा है चांद पे, समझ रहे हैं। और अच्छा खासा जितना nasa ने सोचा था उससे ज्यादा। अब इसका रीजन यह दिया जा रहा है कि जो मीटियोर्स बरसते रहते हैं, ठीक है, देखो छोटे क्रेटर्स तो ठीक है, लेकिन लार्ज क्रेटर्स में मीटियोर जब लार्ज क्रेटर्स में गिरेंगे या मीटियोर जब गिरते हैं तो गड्ढा करते जाते हैं, तो कुछ मीटियोर बिल्कुल डीप चले जाते हैं, समझ रहे हैं, और साथ साथ आयरन और टाइटेनियम को भी अपने साथ ले जाते हैं। तो सरफेस पे तो आपको रीडिंग नहीं मिलेगी, लेकिन जब आप डेप्थ में जाएंगे तब आपको रीडिंग मिलेगी। अब आप बोलेंगे सर डेप्थ में कैसे जाएंगे? सिंपल, देखो बहुत आसानी से, ये है चांद की सतह, ये क्रेटर हो गया, ये फिर छोटा क्रेटर हो गया, ये और बड़ा क्रेटर हो गया, समझ गए। अब ये LRO जो है, ये गाड़ी है यहां पे, अब ये गाड़ी इस क्रेटर में जाएगी, डेप्थ में गई ना, तो डेप्थ में आरएफ इंस्ट्रूमेंट ने क्या पाया, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बढ़ी, फिर ये और आगे बढ़ेगी, ये छोटे क्रेटर में जाएगी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बड़े क्रेटर के मुकाबले कम है छोटे क्रेटर में, फिर ये और बड़े क्रेटर में जाएगी, ज्यादा है। ये हुआ, आप समझ रहे हैं, क्रेटर से जहां गड्ढा होगा हम डेप्थ में आसानी से जा सकते हैं।
यही nasa ने, यही nasa को पता चला है। अब आप समझे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं, सिंपल तरीके से आपको समझ में आ गया, वेरी वेरी गुड। तो ये पाया है आयरन और टाइटेनियम ऑक्साइड चांद के सरफेस के नीचे हैं, अच्छे खासे हैं, आप समझ रहे हैं। तो भैया सीधे चलो चांद पे आयरन और टाइटेनियम ऑक्साइड लेके आते हैं, बढ़िया प्लेन वेन बनाते हैं, अपनी इकोनॉमी को डेवलप करते हैं। एनीवे जोक्स अपार्ट, लेकिन ये कैपिटलिस्ट का कुछ आप कह भी नहीं सकते, क्या पता है चांद पे चले जाओ और वहां से फिर रिसोर्सेज उठा के ले आए, ठीक है। तो ये चीज, और अब ये nasa कह रही है कि अभी आगे हम देखेंगे, ये रिसर्च जो है वो जारी है और देखेंगे कि कि, कहां कहां हमको कितने मेटल डिपॉजिट्स मिलते हैं। बट अगेन यहां पे अच्छा जापान ने भी इसको बैक किया है, ठीक है। जापान का जो कागुआ मिशन था उसने भी इस बात को बैक किया है कि जितना, जितना मेटल, अ, मतलब, अ, जितना हम सोच रहे थे उससे ज्यादा मेटल चांद पे है। तो ये रिसर्च पेपर में पब्लिश हुआ है। अब आगे देखेंगे दोस्तों, ऐसे रिसर्च पेपर में जो जो नई चीजें पब्लिश होती रहेंगी वो मैं आपको बताता रहूंगा। तो सिंपल लेक्चर था, आपको कोई ज्यादा इसमें दिक्कत तो नहीं हुई। अगर आपको दिक्कत हुई है तो आप मेरे पेज पे मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.